छोटी छोटी बातें व्यक्ति को महान बना देती हैं, लेकिन महानता अपने आप में छोटी बात नहीं। नमस्कार, इस वीडियो में आप अंतर्राष्ट्रीय हिन्दी ओलंपियाड कक्षा-8 का पेपर देखेंगे, जो कि एक घंटे का और 100 अंक का होता है। आवश्यक निर्देश आप पढ़ सकते हैं। पहला प्रश्न, भाषा का प्रयोग कहाँ पर होता है? क साहित्य रचना, ख बोलचाल, ग दोनों। सही उत्तर है ग दोनों। अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी किस प्रकार की भाषाएं हैं? तो सही उत्तर है क पूर्वी हिंदी। यह तीनों पूर्वी हिंदी की बोलियां हैं। तीसरा प्रश्न, साहित्य के कितने प्रकार हैं? तो साहित्य दो प्रकार का होता है, श्रव्य और दृश्य। श्रव्य पुनः तीन प्रकार का होता है, गद्य, पद्य, चंपू। तो सही ऑप्शन है ख दो, श्रव्य एवं दृश्य। देवनागरी लिपि का विकास किस प्राचीन लिपि से हुआ? ब्राह्मी लिपि से। विश्व में सबसे ज़्यादा फिल्में किस भाषा में बनती हैं? हिंदी। अनुनासिक में स्वरों का उच्चारण कैसे होता है? मुख से, नाक से। सही उत्तर है ग दोनों से। अनुनासिक का उच्चारण मुख और नाक दोनों से होता है। मेधा शब्द से विशेषण बनेगा मेधावी। नीरज का विच्छेद है निर प्लस रज। नीरज यानी नीर यानी पानी और ज यानी जन्मने वाला यानी कमल। उद्धार में, उद्धार में कौन सी संधि है? व्यंजन संधि। उद्धार में व्यंजन संधि है। चाय वाला शब्द कौन सी भाषाओं के मेल से बना है? तो चाय चीनी भाषा का है और वाला हिंदी का, चीनी प्लस हिंदी। योजक को अन्य किस नाम से जाना जाता है? समुच्चय बोधक। निंदा का विलोम है स्तुति। बिजली, स्त्री, लक्ष्मी पर्यायवाची हैं चपला के। प्रमाण द्वारा सिद्ध के लिए एक शब्द है प्रमाणित। मुझे तुम्हारी खाली जगह नहीं चाहिए, उचित शब्द भरिए, कृपा। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं? राकेश शर्मा।
चार मीनार कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद। सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद। मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व होता है? ऑक्सीजन। अनु अणु का अर्थ है पीछे और कण। सबसे अधिक पर्यायवाची किस भाषा में है? हिंदी। कौन सा शब्द पुस्तक का पर्याय नहीं है? ग्रंथ का। ग्रंथ और पोथी पुस्तक के पर्याय हैं, ग्रंथ का नहीं। प, फ, ब, भ, म यानी प वर्ग के इन पाँचों वर्णों का उच्चारण होता है ओष्ठ्य यानी होठ से। अगला प्रश्न, उन्नीस में उपसर्ग है उन, उनका अर्थ होता है एक कम। आचार्य जी बहुत बड़े घुमक्कड़ हैं, प्रत्यय युक्त शब्द छांटिए, घुमक्कड़। कष्ट साध्य में कौन सा समास है? करण तत्पुरुष। कष्ट साध्य में करण तत्पुरुष समास। तिरंगा में कौन सा समास है? द्विगु समास। महाभारत की रचना किसके द्वारा की गई थी? महर्षि वेदव्यास द्वारा। क्रोध मनुष्य का शत्रु है, वाक्य में संज्ञा शब्द छांटिए। क्रोध, मनुष्य, शत्रु तीनों ही संज्ञा है। यह प्रश्न गलत है, सही नहीं है, तीनों ही संज्ञा है। अगला प्रश्न, सोना सबसे कीमती धातु है, रेखांकित शब्द किस तरह की संख्या है? रेखांकित यानी धातु, धातु शब्द किस तरह की संज्ञा है? तो यहाँ ऑप्शन के हिसाब से द्रव्यवाचक माना जा सकता है। हालाँकि हिंदी में व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक यह तीन ही मुख्य संज्ञा हैं। ये इस तरह के जो संज्ञा शब्द हैं वो जातिवाचक में आते हैं, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन को देखते हुए द्रव्यवाचक माना जा सकता है। ग्रहों, धातुओं, पर्वतों के नाम में कौन सा लिंग प्रयुक्त होता है? पुल्लिंग। अगला, गृह स्वामी बहुत देर तक की प्रतीक्षा करता रहा, रेखांकित शब्द का लिंग परिवर्तन करके स्थान भरिए। तो गृह स्वामिनी, गृह स्वामी का गृह स्वामिनी। अगला प्रश्न, कवि का वचन बदलिए। तो कवियों, कवियों। भक्त दर्शन हेतु मंदिर गया, रेखांकित शब्द में कौन सा कारक है? यानी दर्शन हेतु में संप्रदान कारक।
तू, तेरा, तुझे, तुम्हें कौन से सर्वनाम हैं? मध्यम पुरुषवाचक। मध्यम पुरुषवाचक। अगला, भारत की राष्ट्रीय मिठाई कौन सी है? जलेबी। संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा। सहारा मरुस्थल संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है। नियम खाली जगह आचरण मत करो, रिक्त स्थान भरिए, के विपरीत, नियम के विपरीत। यद्यपि वह गरीब है किंतु ईमानदार है, किंतु। अगला प्रश्न, वह व्यक्ति जो यहाँ आया था वह बहुत बीमार है, किस प्रकार का वाक्य है? मिश्र वाक्य। अब एक पद्यांश है जिस पर आधारित प्रश्न पूछे गए हैं, बहुत ही सुंदर पद्यांश है, देखिए। मैं बड़ा ही जा रहा हूँ पर तुम्हें भूला नहीं हूँ, चल रहा हूँ क्योंकि चलने से थकावट दूर होती, चाहता तो था कि रुक लें पार्श्व में क्षण भर तुम्हारे, किंतु अगणित स्वर बुलाते हैं मुझे बाहें पसारे। अनसुनी करना उन्हें भारी प्रवंचना, यहाँ प्रवंचल नहीं प्रवंचना होना चाहिए, भारी प्रवंचना का पुरुषता, का पुरुषता यानी कायरता, मुंह दिखाने योग्य रखेगी न मुझको स्वार्थपरता, इसलिए ही आज युग की देहली को लांग कर मैं पथ नया अपना रहा हूँ, पर तुम्हें भूला नहीं हूँ। आज शोषक शोषितों में हो गया जग का विभाजन, अस्थियों की नींव पर अकड़ खड़ा प्रासाद का तन। कवि क्यों चलता जा रहा है? थकान दूर करने के लिए। कवि की इच्छा क्या थी? विश्राम करने की, यानी थोड़ी देर आराम करने की। कवि लोगों की आवाज़ को अनसुना नहीं कर पाता है क्योंकि दोनों सही हैं, धोखा नहीं देना चाहता और कायर नहीं बनना चाहता, दोनों। कवि के अनुसार स्वार्थपरता का क्या परिणाम होगा? मुंह दिखाने लायक नहीं ना रहना। जैसा कि कविता में आया है, मुंह दिखाने योग्य रखेगी रखेगी न मुझको स्वार्थपरता, तो ख। वर्तमान में विश्व किन दो वर्गों में बट गया है? शोषक और शोषित। अब एक गद्यांश है जिस पर आधारित प्रश्न है। गद्यांश देखिए, परिश्रम सफलता की कुंजी है।
यह तो सभी जानते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि यदि जीवन में सफलता पाना चाहते हो तो परिश्रम करो। वही व्यक्ति अपने लक्ष्य को प्राप्त करता है जो मेहनत करता है। जो केवल भाग्य के सहारे चलते हैं उनका काम कभी पूरा नहीं होता। गीता में श्री कृष्ण ने भी कहा है, कर्म करो और फल ईश्वर पर छोड़ दो, यानी परिश्रम करते रहो और भाग्य ईश्वर पर छोड़ दो। यदि हम परिश्रम ना करें तो सामने थाली में पड़ा हुआ खाना भी अपने आप पेट में नहीं जाएगा। केवल भाग्य के भरोसे रहने वाला व्यक्ति आलसी तथा निकम्मा होता है। वह वह हर बात हर बात का दोष केवल किस्मत को देकर हाथ पर हाथ रखकर बैठा बैठ जाता है। जीवन में सफलता कैसे मिलती है? परिश्रम के द्वारा। किसके ना करने पर भूख भी नहीं मिटाई जा सकती? कर्म ना करने पर। गीता का संदेश क्या है? कर्म करो। भाग्य के भरोसे भाग्य के भरोसे रहने वाला व्यक्ति कैसा बन जाता है? कामचोर। अगला प्रश्न, उपयुक्त उपयुक्त दिए गए गद्यांश का उचित शीर्षक क्या है? तो इसका उचित शीर्षक परिश्रम और भाग्य सही रहेगा। यह था कक्षा आठवीं का हिन्दी ओलंपियाड का पेपर। बहुत बहुत धन्यवाद, हार्दिक शुभकामनाएं, जय हिंद।